हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ 8 ऐसी टिप्स को शेयर करूंगा जो कि आप लोगों के लिए जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप विनियर का यूज़ कर रहे हैं तो। दोस्तों चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं टिप नंबर 1 के बारे में। तो देखिए इसमें क्या होता है कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जैसे विनियर का आपने परचेज़ कर लिया तो विनियर परचेज़ करने के बाद काम चला और उसका पर्टिकुलर एक सैम्पल को आपने देख लिया कि ये इसकी स्पीशीज़ है, इसके सैम्पल को हम बचा के रख लेते हैं, कल को जब हमें और ज़रूरत पड़ेगी या फिर हम मान लिया हमने वहाँ से कोई सैंपल देख लिया और हमने वहाँ पे यूज़ कर लिया और किसी और जगह से सेम सैंपल को अगर आप मिलाने की कोशिश करोगे तो वो मिलना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि वीनियर जो एक नेचुरल आपका मटेरियल है, नेचुरल ग्रेन्स उसमें होते हैं। अब ऐसा नहीं है कि आपका एक लकड़ी जो आपने पहले यूज़ करी हुई है तो सेम आपको रेशा जो है वो उसी सैंपल में मिल जाए, तो हर ट्री का जो एक यूनिक ग्रेन होता है, तो इस चीज़ का जो आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों बात करते हैं टिप नंबर 2 के बारे में। तो देखिए आपको इस चीज़ का पता होना चाहिए कि अगर आप मान लिया विनियर लेने जा रहे हैं और जिस लकड़ी की जिस प्रजाति की आपकी वो लकड़ी है तो सेम अगर स्पीशीज़ है तब भी जो है उसमें कलर के वेरिएशन आ सकते हैं। इस चीज़ को आपको जो है ध्यान रखना है। फॉर एग्जांपल जैसे कि मान लिया आप ये चीज़ देखते भी होगे कि अगर आप टीक प्लाई अगर आप लगवा रहे हैं तो एक जो स्टॉक आया उसका जो कलर है वो थोड़ा सा डिफरेंट होगा, तो उसका जो अगला स्टॉक आएगा टीक प्लाई का उसका जो आपका ग्रेन है और जो कलर है वो थोड़ा सा डिफरेंट होगा। तो इसी तरीके से आपको जो विनियर हो गया उसमें भी जो है इस चीज़ को जो है आपको ध्यान में रखना है कि आपका जो कलर है वो वेरिएशन हो सकता है सेम स्पीशीज़ के अंदर। हालांकि बहुत सारी ऐसी स्पीशीज़ भी है जिसमें कि कुछ खास फ़र्क आपको देखने के लिए मिलेगा नहीं, लेकिन कुछ ऐसी है जिसमें कि आपको फ़र्क देखने के लिए मिलेगा। अब दोस्तों बात करते हैं टिप नंबर 3 के बारे में। तो इसमें क्या है कि जब आप विनियर को परचेज करने जाते हैं तो आपको देखना है कि उसका जो कटिंग मेथड है वो कौन सा है, क्योंकि बेसिकली डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कटिंग मेथड होते हैं। आपके रोटरी मेथड हो गया और इसके अलावा भी काफ़ी सारे मेथड होते हैं जिसके ऊपर मैं भी फ्यूचर में एक सेपरेट वीडियो बना के लाऊंगा। तो आपको बेसिकली ये देखना है कि आपका जो कटिंग है वो किस तरीके से, उसका कटिंग मेथड कौन सा है, और फिर दूसरा कि आपको ये भी देखना है कि आप किस पैटर्न के थ्रू जो है आप विनियर को आप यूज़ करेंगे, क्योंकि इसमें डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न्स इसमें होते हैं। जैसे कि आपका बुक पैटर्न हो गया, स्लिप पैटर्न हो गया, बट पैटर्न हो गया। तो बेसिकली इस तरीके के काफ़ी सारे पैटर्न्स होते हैं। तो विनियर के पैटर्न्स के ऊपर भी जो एक सेपरेट वीडियो बनाई जाएगी। तो इस चीज़ का फिलहाल आपको ध्यान रखना है कि आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है जब आप विनियर को परचेस करते हैं। तो अब दोस्तों बात करते हैं टिप नंबर 4 के बारे में। तो देखिए इसमें क्या आपको ध्यान रखना है कि जैसे आपको पता है कि आपका अगर विनियर बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ होना है तो उस टाइम पे क्या है कि अगर आप मान लिया ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप हर जगह अगर पूरा एक ही विनियर का स्टॉक लेके आएंगे तो ये पॉसिबल नहीं है कि जो है वो सेम आपको मिल जाए। तो उस कंडीशन में क्या है, और अगर आपका मिल भी जाए और आप सेम अगर स्पीशीज़ में लेने जाएंगे तो बहुत ज़्यादा वेरिएशन आपको देखने के लिए उसमें मिल जाएगा। क्योंकि मान लिया आपने एक लकड़ी आपने पसंद करी, उसका अगर विनियर आया तो सेम अगर दूसरी लकड़ी आती है तो उसमें कलर और पैटर्न का फ़र्क आ सकता है। तो इसमें एक छोटा सा स्मार्ट तरीका आपको अपनाना है, वो ये कि जो भी आपका विनियर का सारा काम है उसको छोटे छोटे सेगमेंट्स में डिवाइड कर दीजिए। और जैसे आपने एक सेगमेंट को डिवाइड करा तो उसमें आप जो है अलग विनियर को परचेज़ कर लीजिए, फिर जो बचा हुआ सेगमेंट उसको आप अलग उसमें कर लीजिए। तो इस तरीके से स्मॉल में अगर आप उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं, तो ये एक बहुत ही स्मार्ट तरीका है विनियर को यूज़ करने का। अब दोस्तों बात करते हैं टिप नंबर 5 के बारे में। तो देखिए हर प्रोजेक्ट में आपको ऐसी अपॉर्चुनिटी मिलती है कि जहाँ पे कि आप पैसों को बचा सकते हो और वहाँ पे बिल्कुल पैसे बचाने भी चाहिए। लेकिन कई जगह पे ऐसी भी आती है कि आपको पैसे नहीं बचाने हैं, अगर वहाँ पे आप कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं तो साफ साफ जो है आपके प्रोजेक्ट के ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा। अब जैसे अगर ऐसा कोई सिनेरियो बन रहा है तो वहाँ पे तो आपको बिल्कुल पैसे नहीं बचाने, लेकिन जहाँ पे आपको मौका लग रहा है आप वहाँ पे बिल्कुल बचाइए। वो कैसे, जैसे कि मैंने अगर विनियर यूज़ कर रहे हैं तो बहुत सारे ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ पे कि आपके विनियर दिखते नहीं है, जैसे कि आपके शेल्फ के अंदर वाला पोर्शन या फिर कोई ऐसे एरिया जहाँ पे कि डायरेक्टली जो है वो चीज़ें दिख नहीं रही हैं, तो वहाँ पे जो है आप प्रीमियम विनियर्स आप अवॉइड करिए। वहाँ पे नॉर्मल विनियर्स के साथ आप जा सकते हैं, कोई इशू नहीं है। लेकिन जहाँ जो पोर्शन आपका दिख रहा है वहाँ पे जो है आप अपना प्रॉपर अच्छा प्रीमियम विनियर ही लगाइए, वहाँ पे कोई भी लालच मत करिए। तो ये भी एक पॉइंट है आपका, इसको भी आप ध्यान रख सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं टिप नंबर 6 के बारे में। तो देखिए इसमें क्या आपको ध्यान रखना है कि जब आपने मान लिया अपने प्रोजेक्ट कोई है, आप वहाँ पे विनियर लगना है, तो मान लिया उसमें आपको पता चला कि आपके 5 शीट जो है विनियर के लगने, तो एक शीट को जब एक्स्ट्रा लेके चलिए, जो भी है उसका आप एक्स्ट्रा लेके चलिए। रीज़न उसका ये है क्योंकि अगर देखिए अगर आप मान लिया टाइल जैसे आप लेने जाते हैं तो थोड़ी सी एक्स्ट्रा लेते हैं, और उसमें क्या किया उसमें तो एक कोड नंबर होता है, आपको बाद में मिल भी जाएगी। लेकिन विनियर में ऐसा नहीं होता। मान लिया अगर प्रोजेक्ट चला और महीने तक चला, 3 4 5 6 महीने बीत गए और उसके बाद अगर विनियर की शॉर्टेज पड़ गई तो सेम ग्रेन का सेम कलर का विनियर मिलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो उसी स्टॉक का 1-2 शीट जो आप एक्स्ट्रा ही लेके चलिए, तो ये एक मार्जिन ऑफ सेफ्टी जिसे बोलते हैं, तो ये आपको रखना है तो बहुत ही सही रहेगा। अब दोस्तों बात करते हैं टिप नंबर 7 के बारे में। तो देखिए इसमें जब आप विनियर को परचेज करने जाते हैं तो आपको एक तो कलर आपको माइंड में पहले से क्लियर होना चाहिए, आपका पैटर्न क्लियर होना चाहिए और किस तरीके से आपको मैचिंग करके लगाना है वो आपका क्लियर होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी और आपको एक्चुअल में पता होगा कि आपको अपने विनियर से क्या चाहिए, तो आप जो है डिसअपॉइंट कम होंगे और आपको बिल्कुल एज it is आपका जैसा आपको विनियर चाहिए वैसा विनियर मिल जाएगा। और इस चीज़ के लिए आप जो अपने साथ किसी प्रोफेशनल को लेके जा सकते हैं, चाहे वो आर्किटेक्ट हो या फिर इंटीरियर डिज़ाइनर हो, तो उसको आप अपने साथ अगर लेके जाते हैं तो ये गलती के चांस जो हैं आपके काफ़ी कम हो जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं टिप नंबर 8 के बारे में। तो देखिए जब आप विनियर को परचेज करने जाते हैं तो नॉर्मल जो आपको विनियर की शीट दिखती है तो उसके एक्चुअल ग्रेन्स को देखने के लिए आपको उसके ऊपर जो है वहाँ पे जो भी बंदे होंगे शॉप पे उनसे कहिए कि इसके ऊपर एक पानी का स्प्रे मार के दिखा दीजिए, क्योंकि जब पानी का स्प्रे आपके विनियर की शीट के ऊपर लगेगा तब जो उसके ग्रेन्स निकल के आएंगे वही एक्चुअल ग्रेन्स होंगे और वही जो है आपको पॉलिश के बाद भी जो है दिखेंगे। तो उससे आपको एक प्रॉपर एक लुक पता चल जाएगा। क्योंकि अगर आप विदाउट इस तरीके से लेके आते हैं तो हो सकता है कि आप माइंड में कुछ और ही इमेजिन करो और एक्चुअल में कुछ और निकल के आ जाए। तो ये भी जो एक चीज़ है इसका आपको ध्यान रखना है। दोस्तों इस तरीके से मैंने आप लोगों के साथ 8 ऐसी टिप्स को शेयर करी हैं जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए अगर आप अपने घर में विनियर्स को लगा रहे हैं या फिर विनियर्स का यूज़ कर रहे हैं तो। और दोस्तों उम्मीद करते हैं कि मेरी जो आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी तो उसको लाइक कर सकते हैं, और आपको कोई भी क्वेश्चन है इस टॉपिक के रिगार्डिंग तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।